चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, ये भी आपके एग्जाम में आया हुआ है। सर क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ लेते हैं पहले। कहता है एबीसी लिमिटेड ना थ्री प्रोडक्ट बना रहे हैं, एक पी है, एक क्यू है, एक आर है। तो जो प्रोडक्ट है थ्री प्रोडक्ट है, एक पी, क्यू और आर। कहता है सर सेलिंग प्राइस तीनों यूनिट का सौ रुपये, इसका सेलिंग प्राइस सौ रुपये और अस्सी रुपये और पचास रुपये, ठीक है। आगे कहता है कॉरस्पॉन्डिंग यूनिट वेरिएबल कॉस्ट पचास, चालीस, बीस, तो इनका वेरिएबल कॉस्ट भी दे दिया पचास, चालीस और बीस। Proportionately quantity wise product are manufacture, हम पूरा पूरा नहीं बना रहे, क्वांटिटी वाइज यानी बीस परसेंट हम इसका बनाएंगे, तीस परसेंट इसका बनाएंगे, पचास परसेंट इसका। It mean sir A product का बनाएंगे हम ट्वेंटी परसेंट, इसका सिर्फ तीस परसेंट ही मैन्युफैक्चर करेंगे और इसका पचास, क्योंकि हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी है तो सभी एक बार में नहीं बना लेंगे। अब अगर हमारे फैक्ट्री में हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी है, मान लेते हैं, बहुत सिंपल सा एग्जाम, आप छोले भटूरे बेच रहे हो तो हजार भटूरे बना लो या आप सात सौ भटूरे और छोले दोनों बना लो, तो आप क्या करोगे, दोनों ही बनाओगे। ऐसा तो नहीं है सिर्फ हजार आप भटूरे ही बना लोगे, हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी एक ही काम में लगा दोगे। तो मेरा कहने का मतलब है कि भैया जो कैपेसिटी हंड्रेड परसेंट है उसको डिवाइड करके जैसे जैसे हर चीज़ की डिमांड आएगा वैसे करेंगे। The fix cost of total, total fix cost है यानी आपका प्रोडक्ट पी क्यू आर तीनों का मिला के। Given the above information, you are required to work, work out the overall break even point quantity and production wise break even point such quantity. आपको एक ओवरऑल बताना है, एक प्रोडक्शन वाइज बताना है। कोई बात नहीं, चलिए सबसे पहले कंट्रीब्यूशन निकाल लेते हैं सर। कंट्रीब्यूशन की बात करें हम तो कंट्रीब्यूशन क्या आएगा, इसका तो फिफ्टी आ गया क्योंकि ये सेल्स है ना सर, ये सेल्स है ना, ओहो ये तो ऊपर है, चलो कोई नहीं। इसका आ गया फोर्टी, इसका आ गया थर्टी। टोटल अगर हम बात करते हैं सर तो ये हमारा क्या है कंट्रीब्यूशन, ये हंड्रेड परसेंट कंट्रीब्यूशन है। ये जो कंट्रीब्यूशन दिख रहा है हंड्रेड परसेंट है, लेकिन हमें तो कैपेसिटी के हिसाब से कंट्रीब्यूशन लेना है। तो अगर मैं कैपेसिटी लूं तो इसका सर ट्वेंटी परसेंट ही होगा, दैट इज टेन। इसका सर थर्टी परसेंट होगा, दैट इज ट्वेल्व। इसका फिफ्टी परसेंट होगा, दैट इज फिफ्टीन। तो टोटल कंट्रीब्यूशन कितने हो गए, पंद्रह बाईस, देख ले टोटल कंट्रीब्यूशन टेन प्लस बारह प्लस पंद्रह, सैंतीस रुपये, ये हो गया कंट्रीब्यूशन। सर एक पूछा है ब्रेक इवन पॉइंट बताइए, break even point overall, overall मतलब टोटल, तो क्या होगा, total fix cost divided by, divide कर देंगे हम कंट्रीब्यूशन सीपीयू। तो सर टोटल फिक्स कॉस्ट कितने हैं, चौदह लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय सीपीयू, सीपीयू क्या है थर्टी सेवन, तो चौदह लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय थर्टी सेवन, तो ये आ गया सर चालीस, ये आ गया चालीस हजार। सर चालीस हजार रुपये आपका क्या आया कंट्रीब्यूशन। इसके बाद देखा जाए तो क्वेश्चन ने और क्या पूछा था, एक तो हमने ओवरऑल निकाल ही दिया। अब क्वेश्चन कहता है सर आप यूनिट वाइज यानी आप प्रोडक्ट वाइज भी बताइए, तो वेरी सिंपल प्रोडक्ट वाइज बता देते हैं इनको हम, प्रोडक्ट वाइज। तो सर टोटल चालीस है, तो P का चालीस हजार में कितने परसेंट है sir, twenty percent, that is eight thousand. और सर Q का चालीस हजार का कितने परसेंट है, दैट इज थर्टी परसेंट, जो कि है हमारा बारह हजार। एंड R का चालीस हजार का कितने परसेंट है सर, फिफ्टी परसेंट, तो इसका फिफ्टी परसेंट आ जाएगा बीस हजार। तो देखिए ये प्रोडक्ट वाइज यानी प्रोपोर्शनेटली बांट दिया। तो आपके बुक में एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन था ये। तो ये है हमारा एक और क्वेश्चन, फटाफट इसको नोट करिए फिर हम अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। हाँ जी चलिए सर देखते हैं एक और क्वेश्चन। वॉइस क्लियर? बिल्कुल ओके। क्वेश्चन में क्या कहता है देखिए 5.3, मैं इसलिए इलिस्ट्रेशन हटा नहीं रहा था कि आपको ढूंढ पाऊँ बुक में। कहता है एक साल का प्रॉफिट है और एक साल का सेल्स है, दो चीज दे रखा है। फाइंड आउट पीवी रेशियो। तो सर पीवी रेशियो का एक फॉर्मूला होता है, पीवी रेशियो चेंज, चेंज को मैं डेल्टा से दिखा दूं चलेगा, change in profit divided by change in sales, ये भी पीवी रेशियो होता है। चलिए आपको दिखा भी देते हैं सर, मैंने फॉर्मूला एक जगह लिख तो दिया था आप लोगों के लिए, कहाँ गया ये रहा। PV ratio, PV ratio, PV ratio मैं कौन सी की बात कर रहा हूँ सर, ये रहा।
ये हमारा change in contribution divided by change in sales या change in profit divided by change in sales, ये मैंने लिखा हुआ है, आपकी किताब का ही है। तो चलिए सर, ठीक है, कहता है ब्रेक इवन पॉइंट, ऑब्वियस निकल जाएगा ब्रेक इवन पॉइंट, दोनों के अलग अलग निकालने होंगे। Profit when sales, desired sales पूछा, sales required when earn profit, ठीक है, bcom में भी आया है, सीए इंटर में है। और margin of safety in the year 2005, ओहो ये 2005 नहीं होना चाहिए, यहाँ थोड़ा सा एरर है क्वेश्चन में, कोई बात नहीं, देखते हैं। पहले तो हम pvr निकाल लें। तो चेंज इन प्रॉफिट की बात करें तो चेंज कितना हो रहा है, पाँच हज़ार रुपये, पाँच हज़ार चेंज है ना प्रॉफिट में। चेंज इन सेल्स की बात करें तो बीस हज़ार रुपये और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो सर रिजल्ट आउटकम आ जाएगा हमारे पास डिवाइडेड बाय बीस हज़ार इंटू में हंड्रेड, पच्चीस, ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब कहता है ब्रेक इवन पॉइंट निकालिए। अब क्वेश्चन में ये नहीं कह रहा किसका निकालिए, दस का या ग्यारह का, तो मैं दोनों का निकाल लेता हूँ। 2010 के लिए break even point, even point क्या होगा हमारा, फिक्स कॉस्ट। तो क्वेश्चन में देखिए आपको फिक्स कॉस्ट गिवन है क्या, क्योंकि बिना फिक्स कॉस्ट के तो हम निकाल नहीं पाएंगे। आ, हाँ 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 हाँ, फिक्स कॉस्ट देख लेते हैं, शायद मेरे ख्याल टाइप थोड़ा सा एरर हो गया इसमें। हमारा क्वेश्चन, चलिए ये 2005 वाला थोड़ा सा ना एरर है, इसको भी देख के मैं ठीक कर दूंगा कि क्या एरर बनेगा आंसर के साथ। अब फिक्स कॉस्ट निकालते हैं, ठीक है। तो हमारा ये अब देखिए फिक्स कॉस्ट पहले निकाल लें। यहाँ पे main trick point fix cost ही है, इसको हटा देते हैं अभी। ओ my God, ये तो ऐसे नहीं हटेगा, चलिए रब कर देते हैं ऐसे, ये अब तो हट गया। जी सर, फिक्स कॉस्ट दिखाइए। आपको पता है पीवी रेशियो हमारा आ गया, pvr अगर 25% हो तो वीसी परसेंटेज आपका आ जाएगा 75%, है ना। और हमारा सेल्स होता है is equal to VC plus FC plus profit.
सर सेल्स पहले वाले केस में एक लाख बीस हजार, वीसी पचहत्तर परसेंट, एक लाख बीस हजार का seventy five percent, ninety thousand, FC नहीं पता, प्रॉफिट कितना है सर आठ हजार। सर यहाँ सॉल्व कर सकते हैं ना, प्लस आठ हज़ार माइनस एक बीस, तो सर फिक्स कॉस्ट आ गया बाईस हज़ार। ये जब सॉल्व करेंगे तो फिक्स कॉस्ट आ गया सर बाईस हज़ार, वन ट्वेंटी माइनस में नाइन्टी और माइनस में एट थाउजेंड, ट्वेंटी टू। चलिए सर ब्रेक इवन पॉइंट किसके लिए, दो हज़ार दस के लिए। सर ब्रेक इवन पॉइंट दो हज़ार दस के लिए कैसे होगा? सिंपल सी बात है, fix cost divided by PVR. तो सर फिक्स कॉस्ट क्या आया बाईस हज़ार और पीवीआर क्या आ गया ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो बाईस हज़ार divided by point two five, eighty eight thousand rupees, अट्ठासी हज़ार हमारा है। सर दूसरे केस में क्या रहेगा? दूसरे केस में भी सेम ही रहेगा, फिक्स कॉस्ट और पीवी रेशियो तो दोनों का सेम ही है, तो सेम रहेगा। तो हमने एक ब्रेक इवन पॉइंट निकाल दिया, ये भी निकाल दिया सर, ये आ गया हमारा पच्चीस परसेंट। सर ये भी निकाल दिया आपने, ये आ गया एटी एट थाउजेंड। अब बात कर रहा है प्रॉफिट कमाना चाहते हो, जब कहता है प्रॉफिट व्हेन सेल्स आर एक अस्सी, ओके तो मैं पॉइंट नंबर थ्री यहाँ कर रहा हूँ। सर सेल्स है हमारा वन एटी, तो माइनस हो जाएगा सर वीसी जो कि है पिछहत्तर परसेंट, आ गया वन थर्टी फाइव, माइनस कर दो सर एफसी जो कि है बाईस हज़ार, हर लेवल पे तो एक ही होगा, माइनस कर दो एक अस्सी माइनस में एक पैंतीस प्लस बाईस हज़ार, ओहो गलत कर दिया, एक अस्सी माइनस में एक पैंतीस माइनस में बाईस हज़ार, तो सर तेईस हज़ार रुपये का प्रॉफिट आएगा। तो ये क्वेश्चन भी डन, कितने आएंगे तेईस हज़ार। अब कहता है sales required to earn profit बारह हज़ार, यानी डिजायर सेल की बात कर रहा है। तो सर इसको ना बॉक्स में भी डाल देते हैं ताकि सो that आपको क्लियर रहेगा। सर ये क्वेश्चन है, एक आंसर, दो आंसर, दो आंसर, यहाँ पे फोर्थ का आंसर।
चलिए सर थ्री के बाद फोर्थ का आंसर कहता है सेल्स रिक्वायर्ड अर्न प्रॉफिट, तो ठीक है सर डिजायर सेल बोलते हैं। डिजायर सेल्स कैसे निकलता है? F C plus profit divided by PVR. तो एफ सी कितना है सर? एफ सी बाईस, प्रॉफिट क्या है सर? कब से डिजायर सेल्स पूछा है, जब प्रॉफिट बारह हज़ार हो तो बारह हज़ार, तो बारह हज़ार डिवाइडेड बाय अगर देखा जाए पीवी रेशो 0.25, तो बाईस हज़ार बारह हज़ार पॉइंट टू फाइव, तो सर एक लाख छत्तीस हज़ार रुपये का जब आप सेल करेंगे ना तो आप प्रॉफिट कमा पाएंगे बारह हज़ार। मार्जिन ऑफ सेफ्टी 2005, मैं एक बार ये देख लेता हूँ सर, ये एरर क्या है, ये माजरा क्या है, ये 2011 का है, ठीक है ना, 2011 टाइपिंग एरर, इसको काट दिया जाए, इसे 2011 का कर दिया जाए। तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी पूछा गया है 2011, दैट इज इसका। तो सर क्या होता है margin of safety? Margin of safety होता है सेल्स माइनस में ब्रेक इवन पॉइंट, बहुत सिंपल सी बात है। तो ये आंसर है हमारा यहां से यहां तक। चलिए सर कहाँ निकाले, इधर कर देते हैं, इधर कर देते हैं, ठीक है। M O S is equal to sales और इसमें माइनस कर दें break even point, that's it. तो सर सेल्स दो हज़ार पाँच, ग्यारह में क्या था, एक चालीस, और एक चालीस में से सर माइनस कर दो break even point, that is a break even point eighty eight, तो ये आ गया एम ओ एस चालीस माइनस एटी एट, तो ये आ गया सर फिफ्टी टू, फिफ्टी टू थाउजेंड। इसको पूरे को अच्छे से दिखा दें। चलिए सर डन, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी? एक और क्वेश्चन हमने कर लिया, फटाफट से इसको भी नोट करिएगा। मैं सिर्फ प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, हालांकि चैप्टर हो चुका है खत्म, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ।